नमस्काय दोस्तों तो आज हम फिर लेके आये हैं एक नई वीडियो जो कि एक छोटा सा पाउच हम बना के दिखाएंगे जो कि बहुत ही सुन्दर बनेगा और आप लोगों को पसंद आएगा जिसके लिए हमने ये दो कपड़े के पीछ लिए हैं पॉम लगा के अस्तर लागे के हंगे सिलाई मार लिए इसमें तो ये इधर से पांच इंच है लंबाई साथ इंच है इसकी दोनों पीस एक ही नाप के हैं इसे हम इस तरह भी से मोड लेंगे इस तरह से मोड के यहां पे बीच में इसमें निशान लगा लेंगे इस तरह से तो दोनों पीस में इस तरह में निशान लगाना है उसके बाद इस तरह में ये देखिए कोने को मिलाते हुए काट लेना है तो यह दोरों तरप इसी तरह हम इसमें लिचान लगा लेंगे तो यह देखिए इस तरह है तो इसे हम कट कर लेंगे तो यह देखिए इस तरह है पीछ तयार हो जाएगा इसी तरह हम दूसरा भी काट लेंगे तो ये देखे दोनों हमने पीज काट के तयार कर लिए और इसको हम ये देखे इस तरह नाप लेंगे इंची टेप को इस तरह रखते हुए तो ये हमारा 19 इंच आया है इसी के नाप के हम एक ये कपड़े का पीज लिया है फोम लगा के अस्ता लगा के इसे हमने तयार कर लिया है ये देखे इस तरह से तो इसकी चोड़ाई ये 10 इंच है लंबा है इसकी 19 इंच रहेगी तो ये देखे 19 इंच हमने काट रहा है और उसके बाद हम इसे इस तरह से फोल्ड कर देंगे बीच से बीच से फोल्ड करके उसके बाद हम इसमें निसाल लगा देंगे बीच में ये देखे दोनों तरफ इस तरह लगाना है और उसके बाद इस पीस में भी हमें बीच में ही निसाल लगाना है और उसके बाद इस तरह हम ये देखे दोनों पीस को तैयार कर लेंगे इसी तरह निसाल लगाके तो इस तरह निसाल लगाके हम रख लेंगे उसके बाद हम चैन लेंगे इसी के बरावर Свकाट लेंगे और इससे खोलके हम दोनों तरफ लगा लेंगे और इस तरह टॉप स्टिच रख देंगे तो ये देखे हमने दोनों तरफ चैन लगा ली है उसके बाद इस तरह हम सीधा पीस रखेंगे और इसको इस तरह ये देखिए उल्टा करके और जो निसान लगाए हैं उन्हीं को मिलाते हुए इस पे हम सिलाई लगा लेंगे दोनों पीस में तो चलिए लगा के दिखाते हैं तो ये देखिए इस तरह हमने सिलाई लगा ले है और उसके बाद हम ये रनर डाल देंगे तो ये देखिए इस तरह हमने डाल दिया है उसके बाद हम उल्टा कर लेंगे इसको और उल्टा करके ये देखिए इस तरह पीस पकड़ेंगे हम अच्छे सिकोने मिलाते हुए इस पे हम सिलाई रख लेंगे तो ये देखिए हमने सिलाई रख ली है एक तरफ इस तरह और इसी तरह हमें दूसरी तरह भी सिलाई लगाना है तो ये देखिए इस तरह तयार हो गया हम खोल के दिखाते हैं आपको बहुत ही प्यारा एक पाउच बनके तयार हो जाएगा ये देखिए इस तरह बहुत ही सुन्दर दो कलर में बनके तयार होगा यह देखे इस तरह तो दोस्तों अगर वीडियो मारी प्रसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर किया करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो इसी तरह हम वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे जो आपके लिए बहुत यूजफुल रहेंगी यह हो यह हो आपके धने जरूर को सब्सक्राइब मेंगे जरूर को सब्सक्राइब करें